This video is for education purpose only. Please consult your financial consultant before trading any investment. We are not responsible for any profit or loss incurred by the channel and the video.
Hello friends, welcome to AimTrading. आज हम Yes Bank के शेयर को डिस्कस करेंगे। देखिए मंथली बेसिस पे कितना कंसोलिडेट कर रहा है इस लेवल पे, बारह रुपये को लेवल को काफ़ी सपोर्ट कर रहा है मंथली बेसिस पे। और इसमें अभी हाल पिछले ट्रेडिंग सेशन में FII की तरफ से काफ़ी बल्क बाइंग हुई है, ठीक है। तो देखिए इसका वॉल्यूम, अगर वॉल्यूम देखेंगे तो यहाँ पे अबाउट 750 मिलियन शेयर ट्रेड हुए हैं पिछले ट्रेडिंग सेशन में। तो देखिए हम इसको देखिए, ये FII है वैनगार्ड ग्रुप, ठीक है। इन्होंने छत्तीस करोड़ अठानवे लाख तिहत्तर हज़ार सात सौ छियासठ शेयर बारह रुपये निन्यानवे पैसे के रेट पे बाय किए हैं सत्रह तारीख को। देखिए मार्च डेट लिख रखी है सत्रह मार्च दो हज़ार बाईस। सो मुझे लगता है कि हमें भी इसमें अब इस साढ़े बारह से तेरह रुपये के बीच में एक बैट लगा के चलनी चाहिए और इस Yes Bank को बाय करके चलना चाहिए और बीस हज़ार रुपये क्वांटिटी ऐड करनी चाहिए। मीन्स हम पंद्रह सौ शेयर इसके बाय करके चल सकते हैं, ठीक है। और लॉन्ग टर्म नज़रिए की तरह हम देख सकते हैं कम से कम दो से तीन साल और इसका फाइव एक्स रिटर्न की उम्मीद कर सकते हैं। मीन्स हमारा फर्स्ट टारगेट जो होगा वो फिफ्टी वन और second target sixty one and final target एक सौ एक रुपये के लेके चल सकते हैं हम तीन साल के नज़रिए देख के, क्योंकि अब इसमें इसके रिज़ल्ट भी काफ़ी अच्छे आ रहे हैं। देखिए देखिए इसके क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे रिज़ल्ट भी अच्छे आ रहे हैं। देखिए फाइनेंशियल ईयर दो बीस इक्कीस में इसको नेट प्रॉफिट माइनस तीन हज़ार चार सौ करोड़ का नुकसान हुआ था। उसके बाद ही सितंबर दो हज़ार इक्कीस से इन्होंने प्रॉफिट में शुरू हो गया और इनका ई पी एस भी नेगेटिव से पॉजिटिव हो गया, ठीक है। और देखिए इन्होंने जो पॉजिटिव फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है उसका वो उसकी रेटिंग भी बढ़ के तीन से लेके तीन से बढ़ के बारह हो गई है, जो पॉजिटिव साइन इंडिकेट करती है। तो हम इसमें एक बैट लगा के चल सकते हैं दस रुपये का क्लियर कट स्टॉप लॉस लगा के, मतलब मीन्स हम साढ़े बारह में बाय करके ढाई रुपये का स्टॉप लॉस लगा के चलेंगे, ठीक है। देखिए इसमें पिछले लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इसके डिलीवरेबल ट्रेड देखिए कितने ज़्यादा हैं, बयासी करोड़ शेयर ट्रेड हुए हैं, जिसमें तिरपन करोड़ शेयर डिलीवर में गए हैं, जिसमें छत्तीस करोड़ तो वो FII लेके डिलीवरेबल लेके गए हैं। तो मीन्स सिक्सटी फाइव परसेंट शेयर, ये कुछ आम बात नहीं होती, ये जो डिलीवरी उठी है पिछले सेशन में। तो मेरे हिसाब से इसमें जल्द ही बीस रुपये के लेवल की उम्मीद है और उसके बाद पचास रुपये के लेवल आने वाले दो साल के अंदर अंदर मुझे लगता है कि ले सकते हैं। और हम क्लियर कट दस रुपये का स्टॉप लॉस लेके चलेंगे। अगर दस रुपये का लेवल टूटता है तो हम इसको स्टॉप लॉस अपना बुक करके चलेंगे। तो जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, क्योंकि हम इसमें अच्छे अच्छे शेयर और उनके ट्रेडिंग बाइंग लेवल डिस्कस करते हैं और रिस्क अपने रिस्क कैपेसिटी से बताते हैं कि कौन सा शेयर आप बाय कर सकते हैं। ठीक है, इस, इस शेयर में आप बीस हज़ार रुपये का बेट लगा के चलिए और फाइव एक्स का रिटर्न की उम्मीद करके चल सकते हैं आप। मीन्स बीस हज़ार पे एक लाख का प्रॉफिट हो सकता है इसमें। So thank you thank you for watching my video. Please share and subscribe my channel.